हेलो एवरेवन, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस सेनल पर स्वारत करता हूँ, मैं मन दिप्लामबा आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, जोग्रफिय और मोडरन इंडिया के बारे में आधुनिक बारत के बोगोल के बारे में बात करेंगे और सभी सीजने डिस्कस करें मिलता है, कब आपका ग्रेजवेशन लेवल पर पोस्ट ग्रेजवेशन लेवल पर आपकी जो जोग्रफिय और उसके साथ इस चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बैल आइकन भी प्रेस कर लें, वीडियो अच्छे लगती है तो लाइक बट इंडिया है, वो आपका ग्रेजवेशन लेवल पर आपका स्टार्ट हुआ जोग्रूफिय आपका नाइंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंट तक है आपका जोग्रफी राइट अभी थोड़ा सा स्कोलर के बारे में जान लेते हैं हमें पता लग गया कि कब ग्रेजूशन लेवल पे इंट्रडूश हो अथीक है तो आपका 1921 में आपका जो जोग्रफी है वह आपका कलकत्ता युवर्श्टी में इंट्रोडूश ग्या और वहां पर ये होडी के रूप में न्यूक्त किये गए तो फाउंडिंग मेंबर या फाउंडर मेंबर भी आपके कलकता युनिवस्टी के आपके सिव परसाथ चटरची मिलते हैं इनके रिसर्च आर्टिकल के बात करें तो प्लेटू दिंग मेखाले इनकी रिसर्च आर्टिकल है बुक्स के बात करें तो रिजनल जोग्रॉफी आपकी बुक्स है ठीक है और एस्टेबलेश है नेशनल एटलस औरगनाईजिशन इनकी बुक है तो यह आपका इंपोर्डें थे यानि कि भू आकरती विग्याता और इन्होंने आपका 1946 में आपके जो बनाराश हिंदु इन्वस्टी है उसमें जिग जोग्रफिय डिपार्टमेंट एस्टेब्लिस किया गया तो इनके द्वारा एस्टेब्लिस किया गया और यह फाउंडिंग फाउंडर मैंमर मिलते हैं आपके पील्टमेंट इनकी बुक्स के बात करें तो जोक्रफिय आपकी इंपॉर्टटन बुक है दा मेनेरल इस वज़े से जो आपके ये चीज़ें आपकी दोनों एरियाज की इन्होंने study की क्योंकि इससे पहले कि study सभी चीज़ें इन्होंने involved की थी इसके बाद आते हैं SC चटरजी सर, SC चटरजी सर पटना उनुवर्श्टी में 1949 में आपका PG established किया यानि ये post graduation session आपका इनके द्वा इस्टेबलिस या वहाँ चलाए गया फिजिकल जोगर्फर मिलते हैं SC चटरजी सर राम नाच से दूबे सर फोर्थ नुमबर वे आते हैं जिन्होंने अलावाद यूवर्श्टी में आपका जोगर्फर डिपार्टमेंट एस्टेबलिस किया ठीक है तो राम नाच दूबे सर ने आपका अलावाद यूवर्श्टी में जोगर्फर डिपार्टमेंट एस्टेबलिस किया बुक्स के बात करें तो एकोनोमिक एंड कमर्शियल जोगर्फी एकोनोमिक जोगर्फी ऑफ एंडिया एकोनोमिक डेवलेप्मेंट ऑफ इंगलेंड फिजिकल जो बेसिज ओ जो आपके जोगर्फी आईंके बुक्स से मिलती हैं फिफ्ट नमर पे आते हैं जोर्ज कॉरियन ये आपके इंडियन ही मिलते हैं नाम थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा लेकिन ये आपके इंडियन है एकोनोमिक जोगर्फर मिलते हैं और 1948 में आपका जो मतरास यूनि आपके जोगर्फी एस्टेबलिस किया गया डिपार्टमेंट नहीं के दौबारा एस्टेबलिस किया गया तो यह आपके फांडिंग मेंबर वहां के मिलते हैं इसके बाद जो भी जोगर्फ राएंगे वह आपके मोडरन लेवल पे होंगे ये एक तरीके से थोड़ा सा प् अपकमिंग वह आपके रिशेंटली मिलते हैं आपने सुने भी होंगे उनकी बुक्स पढ़ी होंगी तो भू डिसकुस करते हैं इस नमबर पर आरव सलिक सर अती हैं और सपीज सझ Lup較 के स्टूडेंट मिलते हैं स्पेशलाजगेसर इनका रिजनल जोगर्फिन में मिलता है बुक्स के बात करें तो इनकी बुक्स हैं, बनारस ए, study of urban geography, इंडिया original study, तो इस जो इंडिया original study आपके पास सब भी के बास लगभद के पास ये book मिलेगी, और नहीं भी मिलेगी तो आपने कोई न कोई प्रिंट आउट करवाया होगा इस book से, क्योंकि ये बहुत important, original geography की book ब नाइंध नंबर पर आते हैं, प्रोफेसर लेखराज, प्रोफेसर लेखराज आपके human geography हैं, प्रोफेसर डियस लाल सर आते हैं, जिनको आप जानते ही होंगे, आप सभी लगभद के पास climatology book इनहीं के मिलती होगे, प्रोफेसर सवींदर सिंग आप बहुत ही जानते होंग अच्छे से और यह जियोंफिलोजिस्ट हैं, बुवा करते हैं, विज्ञान पे इनका काम है, जियोंफिलोजी बुक, फिजीकल जोग्रोफी, एन्वाइरमेंटल जोग्रोफी, क्लाइमेटलोजी आपके हैं, और जो भी oceanography, बहुत सी बुक इनके दोरह इंट्रूज की हमें पता लग रहा है, नई यह चीजें हों इंट्रूस हमारे सामने हो रही हो, फिफ्ट ट्वैल्थ नमबर पर आते हैं, आर्षी तिवारी सर, आर्षी तिवारी सर ट्रा ट्राइबल जोग्रोफी, एगरिकल्चर जोग्रोफी पे इंडिया पे इंपोर्टन के इनका मिलत होंगे एचन मिस्तरा सर के बात करें तो अर्बन एज वेल एज रीजन जोग्रफर ये मिलते हैं प्रोफेसर जी एस गोसाल सर के बात करें तो ये आपके जो पुपुलिशन जोग्रफी है वो आपके इंडिया लेवल पे इन्होंने ही एंटेडूस की इससे पहले किसी ने भी पुपुलिशन जोग्रफि के बारे में बात नहीं किती रैट प्रोफेसर सामंजि रालम सर अर्बन जोग्रफी एस वैल ए है रीजन जोग्रफर मिलते हैं अभी थोड़ा सा मंगी जान लेते है कौन कौशे जोग्रफर का कौन सा स्पेश्लाजिशन रहा है तो वह थोड़ सरका agriculture जोग्रफियों का काम है सन मखरजी सरका भी agriculture जोग्रफिय और विएस नेजी सरका भी agriculture जोग्रफिय पे काम देखने को मिलता है व्यएन सीना सरका industrial जोग्रफिय पे जदिश सर की transport जोग्रफिय वी ल अगरवाल सर ट्रांस्पोर्ट जोग्रफी और बहुत ही अच्छे से डिफाइन करते हैं सभी चीज़ें और बहुत अच्छे से सभी चीज़ें इंप्लाई करते हैं तो इंप्लिमेंट करना, ट्रांस्पोर्ट जोग्रफी ईनायत, एहमद सर अर्बन जोग्रफी डिवेदे सर पॉलिटीकल जोग्रफी मुनिश रज्जा सर रीजिनल जोग्रफी जस्वीर सर आपके अग्रिकल्चर जोग्रफी पर काम मिलता हैं तरीके से है आपको ये पता होजा कि कोन को से जोगरौफर किस-किस पे वर्क है आप सभी के ये भी कुमेंट होंगे अगर किसी कोई ना कोई इस AJAR बर भी जो प्रम पुड़ा होगा तो आप यो इनका ये है लेकिन जो बेस है बेस जोग्रोफर्स का इसी में मिलता है और सभी चीज़ आपके साथ डिसकस की थोड़ा सा आपको पता लगा कि हमारे जो पूरवज हैं हमारे जो एंशियंट्स हैं जिनके हम बुक्स पढ़ रहे हैं उनका किस पे आपका स्पेशलाइजिसन है क्या-क्या इन्हों लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ दन्यवाद आप अभी तक देखने के लिए जैहन जैवारत